भारत के सभी तिवहारों में गड़ेश महोचो बहुत ही खास होता है वैसे तो हर महिने की चतुर्थी तिथी को गड़ेश जी की पूजा की जाती है लेकिन भाद्रप्रद मास की गड़ेश चतुर्थी बहुत ही खास मानी जाती है हिंदु पंचांग के रुसार भादरपद मास के शुक्लपक्ष की चतुर्थी किथी को गलेश चतुर्थी को मना जाता है मना जाता है कि इस दिन भगवान गलेश धर्ती पर आकर अपने भगतों की मनों कामनाएं पूरी करते हैं गलेश चतुर्थी की पूजा की अवधी जिसमें गलेश जी धर्ती पर निवास करते हैं यहां अनंत चतुर्दसी तक चलती है इन दस दिनों को गलेश महोचो के नाम से जाना जाता है गलेश चतुर्थी का पर्व 7 सितंबर यानी आज से शुरू हो रहा है और 17 सितंबर को यहां पर्व अनंत चतुर्दसी पर समाप्त होगा गलेश चतुर्थी के अवसर पर सिध्धिविनायक मंदिर में पहली आर्ती की गई इस दोरान मंदिर में सुद्धालों की भीड देखी गई गलेश चतुर्थी के अवसर पर नागपुर के टेकड़ी गलेश मंदिर में भक्तों ने पूजा अर्चना की और आपको तादे की लाल बाग्चा राजा मंदिर में भक्तों की भीड उम्री भक्तों में इस दिन का बहुत उत्साह देखने को मिला है इसी तरह आपको बता दे की दगरुसेट हलवाई गड़तती मंदिर में महारती की गई और महारती के बाद गड़ेश प्रतिमा को सारवजनिक बंदल में स्थाफित करने के लिए ले जाए गया